नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। दोस्तों, बाजार जो है आज की क्लोजिंग अच्छी दी। कल मैंने आपसे कहा था कि ओपनिंग बुरी हो सकती है, क्लोजिंग नहीं होनी चाहिए। और अच्छी बात यह रही कि ना ओपनिंग बुरी हुई और ना ही क्लोजिंग बुरी हुई। One of the best closing 18,050 के भी ऊपर। मज़ा आया, बहुत मज़ा आया। उम्मीद ही नहीं थी कि आज हम ऐसी क्लोजिंग देंगे, लेकिन कुछ स्टॉक्स ने पूरी किस्मत बदल के रख दी निफ्टी की। एच सी एल टेक जैसे स्टॉक्स तो गजब का सपोर्ट दिए आज निफ्टी को। बाकी बात कर लेते हैं तीन मिनट और दस मिनट की कैंडल्स की। हाँ, वहाँ पर हमारा ट्रेड आज स्टॉप लॉस में गया है। समझाएंगे आपको कुछ बातें, और यहीं से ज़रूरी है क्योंकि लॉसेस वाले दिन भी चाहिए। कल मैं आपसे कह ही रहा था कि लगातार प्रॉफिट हो रहे हैं, अलर्ट हो जाओ, और आज लॉस हो गया। चलिए समझाते हैं लॉस का मतलब क्या है। लॉस का मतलब ये है कि जैसे कि मैं आपको हमेशा बोलता रहता हूँ कि अगर आपको लॉस नहीं हो रहा है, मतलब आप लॉस बुक नहीं कर रहे हो, समझ लो आप बहुत कुछ गड़बड़ कर रहे हो, या तो आप लॉस को होल्ड कर रहे होगे या फिर आप बहुत ही अजीब तरीके से बहुत छोटे-छोटे टारगेट के लिए ट्रेड कर रहे होगे। अदरवाइज आपको लॉसेस बुक करने ही पड़ेंगे। अगर आप रूल्स एंड रेगुलेशन के साथ ट्रेड कर रहे हो, you have to book your losses. आपको स्टॉप लॉस बाजार देगी, आपको स्टॉप लॉस लेना ही पड़ेगा। ठीक है, बाई साइड का ट्रेड मिलता है 18,030, ये बताया गया था आपको रेजिस्टेंस। केवल मैंने फ्यूचर्स का ट्रेड यहाँ पर अवॉइड किया, इसके कारण मेरा ही फायदा हुआ। नहीं अवॉइड करता इस रेजिस्टेंस को देख करके, क्योंकि मुझे मिल गया था बाई साइड का ट्रेड पंद्रह मिनट बाद, तो बारह तेरह मिनट बाद, तो ये वाले रेजिस्टेंस को अगर मैं ध्यान नहीं देता तो मेरा फ्यूचर में भी स्टॉप लॉस हिट हो जाता। ऑप्शन का ट्रेड मैंने लिया, बाई साइड का ट्रेड था, स्टॉप लॉस हिट हो गया। ठीक है, दस मिनट वाली कैंडल्स पे चलते हैं। ऑप्शन का ट्रेड मेरा यहाँ पर स्टॉप लॉस हिट हुआ, और जो दूसरा वाला ट्रेड था वहाँ पर एक मिनट दस मिनट की कैंडल लगा लेते हैं। यहाँ पर आपको समझाना जरूरी है, ठीक है, बहुत ध्यान से देखिएगा। ग्यारह तारीख का ट्रेड हमको मिल जाता है सेल साइड का ट्रेड। ठीक है, यहाँ पर फ्यूचर्स का ट्रेड और ऑप्शंस का ट्रेड मैंने दोनों लिया। ऑप्शंस वाले ट्रेड में मुझे यहाँ पर स्टॉप लॉस देना पड़ा, फ्यूचर्स वाले ट्रेड में टारगेट आ गया। केवल एक टारगेट आया और दो स्टॉप लॉस आया। ठीक, अब ये जो दोनों स्टॉप लॉस आए ऑप्शंस में, क्योंकि हम बड़े टारगेट के लिए जाते हैं इसीलिए ये हुआ, नहीं तो हम यहाँ पर जो हमें स्टॉप लॉस मिला दस मिनट की कैंडल पे, इसे हम कॉस्ट पे भी ले सकते थे। अब याद रखिएगा, यहाँ पर कॉस्ट पर एग्जिट करना, स्टॉप लॉस पे एग्जिट करना, ये सेटअप के सिनारियो से अगर आप देखोगे तो आपको कॉस्ट पर एग्जिट करना चाहिए था। लेकिन अगर आप ह्यूमन साइकोलॉजी देख करके ट्रेड लिए होते, जिस हिसाब से ह्यूमंस बिहेव करते हैं, जिस हिसाब से मैं गलती करता हूँ, जिस हिसाब से मैं अपनी गलतियाँ आपको बताता हूँ, उससे आप सीख सको, उससे आप मुझ-, मुझसे खुद को रिलेट कर सको। क्योंकि ना कोई, कोई भी हो, कोई भी ट्रेड कर रहा हो, वो सुपर ह्यूमन नहीं हो गया। सबके पास ह्यूमन के बिहेवियर रहेंगे ही, ह्यूमन के इमोशंस रहेंगे ही, सबको ग्रीड आता है, सबको फियर लगता है, लेकिन उससे आगे बढ़ने वाली चीज़ें हैं हमारे पास सेटअप के रूप में। हम कॉस्ट पर एग्जिट कर सकते थे क्योंकि हमने सोचा कि यार होना चाहिए, होना चाहिए, हमारे फेवर में बाजार जानी चाहिए, गिरनी चाहिए। आ जाती है ना back of the mind feeling, बाजार ने सपोर्ट को तोड़ा है, चाहते तो बचा लेते, लेकिन नहीं बच पाया। दो स्टॉप लॉस आ गया। इवन आज मेरा तीन स्टॉप लॉस आ जाता और ये वन ऑफ द वर्स्ट दे जाता, ठीक है, ट्रेडिंग के लिहाज से, क्योंकि तीन स्टॉप लॉसेस बड़ी बात होते हैं। दो टारगेट दो स्टॉप लॉस तो अक्सर आते रहते हैं, लेकिन तीन स्टॉप लॉस आना बड़ी बात। जो निफ्टी के आपको लेवल्स बताए जाते हैं, आई होप आप वहां से कुछ ना कुछ जरूर डिकोड किए होंगे। जो अठारह हज़ार तीस का रेजिस्टेंस लेवल बताया गया था, ठीक है, अठारह हज़ार तीस का, जहां पर बाजार रुकी, जहां से बाजार गिरी, इसने हमें एक स्टॉप लॉस देने से बचा लिया। अगर बेस्ट केस कंडीशन होती, मैं वहां पर ऑप्शन वाला भी ट्रेड नहीं लेता तो बिल्कुल बच जाता। अब ये बातें आपको अगर कुछ सिखा पाई तब तो फ़ायदा, नहीं तो कोई मतलब ही नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, मार्केट की बात करते हैं। अब उससे पहले एक चीज़ आपको कहेंगे कि देखो यार, लगातार प्रॉफिट्स हो रहे थे, ऐसे भी दिन आने चाहिए, क्योंकि ये बिजनेस के खर्चे होते हैं और ट्रेडिंग एक बिजनेस है, ये तो आप जानते हो। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अभी आप निफ्टी और इंडिया विक्स का चार्ट देखिए, वोलेटिलिटी इंडेक्स। बाजार खुलती है, लोगों में डर का माहौल रहता है, ठीक है, इवन डर हावी होता है बाजार पे, बाजार गिरती है डर बढ़ता है, लेकिन जैसे ही बाजार ऊपर जाने की कोशिश करती है डर लोगों का कम होता जाता है। एक बार बाजार में ऊपर से प्रॉफिट बुकिंग आई थी, डर अचानक से बढ़ा था, लेकिन फिर से बाजार ऊपर चली गई और डर लगभग लोवेस्ट लेवल पे क्लोज किया है। डर का मतलब इंडिया विक्स यानी कि वोलेटिलिटी। लोग जब डरते हैं तो बाजार में वोलेटिलिटी बढ़ जाती है, औने पौने रेट पे सौदे होने लगते हैं। आई होप आप समझ गए होंगे। तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, डर खत्म करके बाजार ने क्लोजिंग दी है, इससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता। इंडेक्सेस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आउट परफॉर्मेंस दी है निफ्टी ने, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी से, और निफ्टी को आउट परफॉर्म करने की कोशिश सब करते हैं, लेकिन आज कोई कर नहीं पाया। ठीक है, आप देखेंगे निफ्टी हंड्रेड, निफ्टी टू हंड्रेड, निफ्टी फाइव हंड्रेड सबने अंडर परफॉर्म किया। ठीक है, मिड कैप तो बिल्कुल नहीं चले, स्मॉल कैप भी बिल्कुल नहीं चले। ठीक है, तो ये हो गई नॉर्मल बातें। अब बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी की। देखोगे अगर आप बैंक निफ्टी को तो भाई साहब A U small finance bank ने झंडे गाड़ के रखे हैं, तेरह सौ पे स्टॉक खड़ा है, साढ़े पाँच परसेंट ऊपर। बंधन बैंक बढ़िया चला, federal, R B L, H D F C bank यहाँ पर मददगार था। अन्य स्टॉक्स गिर रहे थे, कोटक महिंद्रा बैंक जैसे, इसीलिए ये इंडेक्स आउट परफॉर्म नहीं कर पाया निफ्टी को। फाइनेंशियल सर्विसेज ने आउट परफॉर्मेंस दिखाई है चोला फाइनेंस के कारण, एच डी एफ सी के कारण, खासकर इस हैवी वेट के कारण। बाकी एच डी एफ सी बैंक तो सपोर्ट कर ही रहा था। कुछ स्टॉक्स की बात कर लेते हैं। एस बी आई कार्ड, यहाँ पर टारगेट छोटा दे दिया गया और फिर देखिए आठ सौ पचासी का रेट चुटकी बजा करके नौ सौ चालीस के आसपास ये स्टॉक ट्रेड कर रहा था। गिर जाते हैं, क्या कर सकते हैं, कुछ कर सकते हैं, नहीं कर सकते। आपको बता दूं, मैंने यहाँ पर स्विंगर सेटअप पे ट्रेड पकड़ा था और तकलीफ हो गई, कुछ नहीं कर सकते यार। मतलब उम्मीद थी कि यहाँ पर कुछ बेटर होगा, हम बहुत कुछ यहाँ पर बनते हुए देख भी रहे थे, बढ़िया चीज़ें, ट्रेंड लाइन, लेकिन कुछ काम नहीं आता। जब कोई न्यूज़ आ जाती है तो कुछ काम नहीं आता। अब कॉस्ट पर एग्जिट करने का चांस भी लगभग लगभग हट गया। मैंने सोचा था कि कल ही एग्जिट कर लूँ, नहीं कर पाया, तो आज थोड़ा सा देख रहा था। अब यहाँ पर स्टॉप लॉस ही लूँगा, जो कि मेरा स्टॉप लॉस आठ के आसपास है। देखते हैं क्या वहाँ तक गिरेगा। अब आप में से बहुत सारे लोग सोचेंगे आपने इतना बड़ा स्टॉप लॉस क्यों लगाया। देखो यार, जहाँ पर मेरा टारगेट आठ से दस परसेंट का होता है, ठीक है, वहाँ पर मेरे जो स्टॉप लॉसेस होते हैं वो भी अप्रॉक्सीमेटली चार परसेंट के आसपास या पाँच परसेंट के आसपास मैं रखता हूँ। वन इस टू डेढ़, वन इस टू दो, वन इस टू टू, वन इस टू दो, ये मेरा रिस्क रिवार्ड होता है स्विंग ट्रेड में, ठीक है। स्विंगर सेटअप की बात हो रही थी, एक आपको स्क्रीनशॉट दिखाएंगे, उससे पहले एक चीज़ आपको दिखा देते हैं आ, कि जो वीवो है ये हट गई है और टाटा ग्रुप अब आईपीएल को स्पॉन्सर करेगा। ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ है आप सबके लिए, जो लोग क्रिकेट प्रेमी हैं उनको तो मज़ा आने ही वाला है इस खबर को सुन करके। देसी मैच में विदेशी यानी कि चाइनीज नहीं चलेगा, टाटा टाटा ही रहेगा। नाम सुन के ही दिल में कुछ कुछ होने लगता है, है ना। हाँ, तो बाकी स्विंगर सेटअप से एक चीज़ याद आया, एक कमेंट में पढ़ रहा था, बहुत मज़ेदार, व्हाट्सएप पे भेजा, शेयर किया हमारे साथ टीम ने, बहुत मज़ा आया। लिखा है ये घोड़े को स्विंगर सेटअप पे पकड़ा था लास्ट वीक, घोड़ा ग्रीप्स कॉटन, भाई साहब क्या मस्त चला है, इकहत्तर इकहत्तर परसेंट का रिटर्न। अब यहाँ पर इकहत्तर परसेंट का रिटर्न बहुत बड़ी चीज़ है, यहाँ तक बैठे रहना अच्छी बात होती है। लेकिन यहाँ पर एक मज़ेदार चीज़ सामने आई, यहाँ पर जो पीडी भाई साहब ने बोला, इनका नाम है पीडी, फुल फॉर्म मुझे भी नहीं पता, नहीं तो मैं आपको बता देता। पीडी भाई साहब बोल रहे हैं भागे जा रहा है और अब मेरा पेट दर्द कर रहा है। किस किस को पता है पेट दर्द वाली बात? किसी को पता है? कोई बताएगा पेट दर्द क्यों करता है? कोई बताएगा पेट दर्द क्यों करता है? नीचे एक दो लोग कमेंट जरूर करना, कहाँ एग्जिट करें पूछा है। अब भाई मैं तो कोई होता नहीं आपको ये जवाब देने वाला, क्योंकि मैं तो आपको सत्तर परसेंट ना ट्रेड दिलवाया हूँ, ट्रेड आपने खुद लिया है और ऐसे ट्रेड देख करके यार ह्यूमन हूँ, जलन तो हो ही जाती है। अब ग्रीप्स कॉटन मैं क्यों नहीं पकड़ पाया, मुझे पछतावा है, आपने पकड़ लिया, एंजॉय कीजिए। अब एक बात बताइए आप, प्रॉफिट में कोई सवाल थोड़ी पूछता है, प्रॉफिट में लोग प्रॉफिट एंजॉय करते हैं, ठीक है, अच्छी बात है। एक स्टूडेंट को सीखने पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए, profit part of the game है, loss part of the game होता जाता रहेगा। आगे बढ़िए, जब आपका पोर्टफोलियो साइज बड़ा हो जाएगा आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है, याद रखिएगा। इसके आधे का आधा भी प्रॉफिट बहुत बड़ा होगा, याद रखिएगा। चलिए टारगेट्स की बात हो रही थी, PayTm हालत देखिए ग्यारह सौ रुपये, अभी बारह सौ से इनका टारगेट प्राइस कट करके शायद साढ़े आठ सौ या नौ सौ रुपये कर दिया गया है। कोई खड़ा है आपके साथ? और इस पर मैं वीडियो लाने वाला हूँ, PayTm पे नहीं, आपके साथ कोई खड़ा है या नहीं, मैंने इस पर कई बार डिस्कशन किया है, ज़रूरी है डिस्कशन, क्योंकि जब तक आपको ये लगेगा ना कि हाँ मेरी वो वो मदद कर देंगे, मेरी वो मदद कर देंगे, मैं मदद कर दूंगा या कोई और कर देगा, कोई नहीं करने वाला यार। मैं तो कितनी बार बोलता हूँ, आप अपनी मदद नहीं करोगे, आप सीखने के लिए नहीं तैयार हो, आपको कोई वीडियो बताई जा रही है उसको देख करके इंप्लीमेंट करके देखो और बताओ हमको, इतना तो होता नहीं है आपसे। और कहोगे कि मैं ट्रेड करूंगा और बहुत बड़ा राजा बनूंगा, तो कैसे? पचास परसेंट PayTm गिर गया, स्टॉक खरीद कर लोग बैठे हैं और क्या कहें, सवाल सवाल, मैं इन्वेस्टिंग किया हूँ लेकिन डर लग रहा है। अरे डर लगता है इन्वेस्टर को कभी? कंपनी फ्रॉड हो गई, कंपनी भाग गई। अभी तो न्यूज़ आई थी कि इनका जो लोन वाली बात है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ी है, मतलब कंपनी आपकी परफॉर्मेंस अच्छी करके दिखा रही है, फिर भी आपको डर लग रहा है। सेम हाल POLICYBAZAAR में, ठीक ठाक गिर गए स्टॉक। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो एक स्टॉक है कार ट्रेड, उस पर भी काफ़ी काफ़ी सवाल आते हैं। कुछ कर सकते हैं, कोई भी स्टॉक तीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट गिर जाएगा, एक इन्वेस्टर थोड़ी ऐसे बैठा रहेगा। और इन्वेस्टर औने पौने रेट पे नहीं खरीदता, फालतू बात आप लोग करते हो। इन्वेस्टर आईपीओ प्राइस पे इन्वेस्टिंग करता है। आईपीओ प्राइस ऐसी बुल मार्केट में जो आईपीओ आया हो, आपको लगता है वो आपको सस्ते में माल बेचेंगे। जितने अमीर लोग हैं ना, इनकी जो भूख है, इनकी जो पैसे की हवस है ना, ये बहुत टॉप नॉच हो जाती है, बहुत ज़्यादा खतरनाक हो जाते हैं ये। ये पाएँ तो खा जाएं हम सबको। और आपको लगता है कि ये लोग सस्ते में माल हमको थमा कर जाएंगे, हो ही नहीं सकता। बहुत रेयर कंपनियां ऐसी आती हैं जो सस्ते में थमा के जाती हैं। और एक चीज़ आपको लग रहा होगा कि सस्ते में नहीं तो कुछ आईपीओ बहुत तेज़ी से भाग क्यों जाते हैं, वो इसलिए भाग जाते हैं क्योंकि उनकी कंपनियां बहुत छोटी हैं, नहीं तो वो भी माल अपना सस्ते में हमको बेचने नहीं आए हैं, हमारे ऊपर खैरात करने नहीं आए हैं। समझा कीजिए थोड़ा सा, उनकी, उनके बिजनेस को लेकर के स्कोप बहुत बड़ा होता है, कंपनी छोटी होती है, इसलिए उनके शेयर्स की डिमांड बढ़ जाती है। जिस चीज़ की सप्लाई कम होगी उसका प्राइस ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है। ऐसे समझा करो, समझ रहे हैं ना, कोई हमारे ऊपर एहसान नहीं करने वाला है। आपको लगता है कि आईपीओ पे स्टॉक खरीद करके इन्वेस्टर बन गए, ऐसे इन्वेस्टर नहीं बना जाता। मैं फिर से कह रहा हूँ, आईपीओ से भी महंगे प्राइस पे मैं खरीदने को बोल सकता हूँ, लेकिन तब जब कंपनी बढ़िया परफॉर्मेंस हमको करके दिखाए, या फिर जो आईपीओ प्राइस लॉन्च हुआ है उसके बाद कंपनी दो चार छः महीने कम से कम स्टेबल रहे, दो चार क्वार्टर स्टेबल रहे, तब मैं ले सकता हूँ। हाँ, छोटी कंपनी है, ट्रेडिंग के लिहाज से मैं वहाँ पर बोल सकता हूँ आपको, हाँ भाई साहब पोजीशन बनाओ, एंजॉय करो। रेयर केस सिनारियो में ये भी हो सकता है कि ऐसी कंपनियों में मैं आपको बोल दूँ हाँ भाई साहब बने रहो तीन साल पाँच साल के लिए, क्योंकि दो चार क्वार्टर के बाद आपको अच्छा रेट, बेस्ट पॉसिबल रेट मिल पाएगा या नहीं। लेकिन अंततः आपको क्या करना है, आपको डिसाइड करना है कि आप हो कौन, इन्वेस्टर हो या ट्रेडर हो। सवाल से एकदम झोली भरी है, कैसे जवाब दें आप ही बताइए। बाकी आगे बढ़ते हैं यार, बाजार मोड में है, एंजॉय कीजिए, बाजार माहौल बना करके चल रही है। अभी कुछ एक चीज़ मैं आपको वीकली कैंडल दिखा देता हूँ, बहुत मज़ा आएगा आपको। पिछले हफ्ते की कैंडल हमारे लिए काफ़ी अच्छी बनी थी और इस हफ्ते की कैंडल आप देखिए, शुरुआत तगड़ी हो चुकी है ना। जी हाँ, बस यही चाहिए था हमको। क्या हम कारनामा करके दिखा सकते हैं, ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, कुछ बातें हैं, ठीक है। ये कैंडल बिल्कुल फ्लैट थी, बस नीचे से रिकवर करके आई, नॉर्मल नॉर्मल ये ब्रेक इवन पे क्लोज की थी जहाँ पर बाकी ये कैंडल लगभग दो परसेंट तेज़ थी, ये कैंडल लगभग ढाई परसेंट तेज़ थी और यहाँ पर लगभग डेढ़ परसेंट की तेज़ी मात्र दो दिन के अंदर बन गई है। अभी तीन ट्रेडिंग सेशन बाकी हैं, क्या हम कारनामा करके दिखा सकते हैं? हायर हाइज तो बन ही रहे हैं, कैंडल भी बड़ी से बड़ी बनती जा रही है। अगर ऐसा हो गया तो सच में बहुत बड़ा कारनामा होगा, मज़ा आ जाएगा। चांसेस बन रहे हैं लेकिन कम है यार, क्योंकि बाजार स्ट्रेच हो चुकी है और लोगों के पास जब डर नहीं होता है तो अचानक से कुछ गड़बड़ भी हो सकता है। ये, ये बात मैं कल से भी कर रहा हूँ, कल से देखते हैं क्या होता है। बाकी अभी मैं आपसे विदा ले रहा हूँ, मिलेंगे कल की बाजार वाली वीडियो में, जहाँ पर आपको मिलते हैं इंट्राडे स्टॉक्स, इंट्राडे स्टॉक्स की परफॉर्मेंस और भी बहुत कुछ। टाटा ग्रुप अब प्रमोट करेगा आईपीएल को, स्पॉन्सर कर रहा है आईपीएल को। आपको ये खबर कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। अभी के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना। नमस्कार।